नमस्कार guys, good morning, Bullish Bull Master में आपका स्वागत है और हैप्पी टीचर्स डे आप सभी को। और मॉर्निंग का टाइम हो रहा है, सभी का गुड मूड है, तो वीडियो को थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा कि कल भी मैंने वीडियो में कहा था कि मार्केट एक गैप डाउन ओपन हो रहा है। गैप डाउन ओपन होने के बाद डीआईएस का डाटा देखा था, डीआईएस के डाटा में बुलिश था और मार्केट सपोर्ट जहां पे ओपन हुआ था वहीं से मार्केट धीरे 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 मार्केट अप आ गया। आजकल मार्केट में बड़ा गैप अप हो या बड़ा गैप डाउन हो, लेकिन जब गैप फिलिंग की रिकवरी करता है तो वो बहुत बहुत स्लो करता है, बहुत फास्ट नहीं करता। पहले जो मार्केट था ना बहुत फास्ट रिकवरी कर देता, अभी आजकल ऐसा नहीं हो रहा है। तो वीडियो को ध्यान से देखना कि गैप अप हो रहा है, गैप डाउन हो रहा है, NIFTY की एक्सपायरी है, कहाँ पर हम ट्रेड करेंगे। हैप्पी टीचर्स डे अगेन आप सभी को। ओके गाइस, तो सबसे पहले मैं आता हूँ डीआईआई और एफआईआई डाटा को देखने के लिए। कल भी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तीन सितंबर का तो तेजी थी और चार सितंबर को डीआईआई और एफआईआई जो बाइंग करके गए वो यहाँ पे बुलिश है दोनों। ये सत्तानवे करोड़ एंड 97.5 बोले तो एक हज़ार करोड़ की यहाँ पे तेजी देखने को मिल रही। इसे आप ज़्यादा बुलिश नहीं कह सकते, इसे आप साइडवेज बुलिश कह सकते हो। साइडवेज बुलिश यहाँ पे अगर चार हज़ार, पाँच हज़ार, तीन हज़ार होता, यहाँ पे अगर बारह सौ, तेरह सौ, दो हज़ार, चार हज़ार होता, ऐसा कुछ मतलब दो हज़ार प्लस दो हज़ार प्लस होता ना तो हम कह सकते थे अच्छा। अदरवाइज यहाँ पे क्या है ना सेवन नाइन्टी सेवन ऐसा तो देखो बहुत रेयर केस में देखने को मिलता है। आज है मन, आज है गाइस NIFTY की <clears throat> पहली एक्सपायरी, इस मंथ की पहली एक्सपायरी है। क्या NIFTY क्या करेगा आज? ग्लोबल मार्केट भी एक बार देख लेते हैं। ग्लोबल मार्केट में काफ़ी चर्चाएं थी और ग्लोबल मार्केट में गाइस काफ़ी स्टेबल हुआ है यूएस मार्केट। उसका एक रीज़न है, जो जॉब ओपनिंग डाटा आया था ना गाइस, वो मार्केट को थोड़ा स्टेबल कर लिया, ठीक है ना, अच्छा आया। एंड अभी डाउ फ्यूचर्स को देख रहे हो पूरा साइडवेज है, चालीस हज़ार नौ सौ अठहत्तर पे बोले तो इकतालीस हज़ार के आसपास आ गया, ठीक है। एंड बाकी यूरोपियन मार्केट साइडवेज है और अपन इंडियन मार्केट की बात करते हैं तो NIFTY कहाँ पे ओपन हो सकता है वो भी हम बात करेंगे, ठीक है। वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना और NIFTY में हम कहाँ पे ट्रेड करेंगे, कॉल साइड और पुट साइड कौन से लेवल्स पे हमें ध्यान देना चाहिए मार्केट ओपन होने के बाद, फॉर educational, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और आप नए हो तो टेलीग्राम ओरिजिनल चैनल को ज्वाइन करके जरूर रख लीजिएगा, क्योंकि गाइस क्या होता है यहाँ पे फेक चैनल में ज्वाइन कर लोगे तो वहाँ पे आप ट्रैप हो सकते हो। यहाँ पे हर एक चीज़ का आपको सपोर्ट मिलता है, हर एक चीज़ बताई जाती है, ठीक है ना। ये भी देखो गाइस तीन बज के इक्कीस मिनट वीडियो आया था, बताया गया था कि भाई NIFTY हमेशा इस लेवल्स पे गैप गैप अप ओपन होगा, ये होगा, वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताई थी कि क्या कर सकता है। Now Nifty bullish, almost gap filling and mid cap Nifty all time high. BTST avoid today इसलिए बोला था कि भाई NIFTY की एक्सपायरी है, BANKNIFTY सपोर्ट नहीं कर रहा था, बीटीएसटी को तो अवॉइड किया, लेकिन जिसको लेना है उसके लिए लिख दिया था कि भाई NIFTY बुलिश है और मिड कैप NIFTY बुलिश है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्रूड ऑयल के लेवल्स वगैरह भेजना, हर एक चीज़ आपको यहाँ पे सपोर्ट मिलता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आप ज्वाइन कर सकते हो। एवरी डे सुबह नौ बजे से आपके साथ लाइव रहता हूँ, वो भी चीज़ ध्यान में रखिएगा। तो सबसे पहले चलते हैं गाइस NIFTY के चार्ट पे, NIFTY क्या कर रहा है कि कहाँ पे ओपन हो सकता है गाइस। NIFTY जहाँ पे ओपन NIFTY का ऑल टाइम हाई जो है गाइस पच्चीस हज़ार तीन सौ चौंतीस पे है, पच्चीस हज़ार तीन सौ चौंतीस पे है। कल के वीडियो में मैंने ये कहा था कि NIFTY अगर पच्चीस हज़ार दो सौ के ऊपर रहता है तो हम बुलिश चले जाएंगे। मतलब बुलिश तो हम यहाँ पे चले गए थे पच्चीस हज़ार एक सौ तीस, एक सौ चालीस पे अपसाइड गए थे, लेवल्स भेजे थे आपको। लेकिन ये जो गैप फिलिंग किया, जहाँ पे मार्केट यहाँ पे क्लोजिंग करता है, गैप अप होता है, लेकिन यहाँ पे ऑलरेडी मार्केट यहाँ पहुंच गया क्लोजिंग के टाइम दो सौ, दो सौ के ऊपर क्लोजिंग दी है, देख सकते हो पच्चीस हज़ार दो सौ छः के ऊपर क्लोजिंग दी है। तो मतलब मार्केट हो रहा है अपना गैप अप। गैप अप कितना पॉइंट हो रहा है गाइस वो देखना ये है कि अभी यहाँ पे अपने गिफ्ट NIFTY दिख रहा है पच्चीस हज़ार तीन सौ चौंसठ। ये पच्चीस हज़ार तीन सौ चौंसठ मतलब ऑल टाइम हाई के आसपास यहाँ पे गिफ्ट NIFTY है। Gift Nifty all time high पे है, तो NIFTY को बोल रहा है कि भैया ऑल टाइम हाई पे इसको ओपन करवाने की कोशिश करेगा। हो सकता है ये मार्केट ओपनिंग के टाइम थोड़ा सा नीचे आ जाए गिफ्ट NIFTY, तो NIFTY अपना गैप अप ओपन हो रहा है, तीन लेवल्स पे ओपन होने की कोशिश करेगा, पच्चीस हज़ार दो सौ बासठ, ठीक है। और पहले भी यहाँ पे ओपन हो चुका है, और दूसरी बात यहाँ पे जो पहले भी यहाँ पे भी ओपन हो चुका है, और तीसरी यहाँ पे भी, मतलब ये जो जोन है एक दो तीन, इन तीनों में से कहीं पे भी ओपन हो सकता है, क्योंकि आज इसकी एक्सपायरी है तो ज़्यादा बड़ी उम्मीद नहीं रखेंगे। तो अपन कह सकते हैं कि पच्चीस हज़ार दो सौ साठ और पच्चीस हज़ार तीन सौ, पच्चीस हज़ार तीन सौ चौंतीस, इन तीनों लेवल्स में से कहीं पे भी ओपन होने की कोशिश करेगा। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, मतलब गैप अप ओपन हो रहा है ये फिक्स है, पर ठीक है, ये पच्चीस हज़ार तीन सौ के आसपास इस रेंज के बीच में ओपन होने की कोशिश करेगा NIFTY. ओके गाइस, तो NIFTY अगर यहाँ पे ओपन होने की कोशिश करेगा तो हमें प्लान क्या करना है, अपना गोल क्या है। तो गाइस रिलायंस की आज बैठक है, तो उस, उस चीज़ को ध्यान रखिएगा। रिलायंस में आज थोड़ी नज़रें रखना, ओके। और क्योंकि आज NIFTY की एक्सपायरी भी है तो और रिलायंस का भी बैठक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा अपने को क्या देखने को मिलेगा, क्या न्यूज़ आएगी क्या नहीं आएगी, वो आपको ग्रुप पे बता दी जाएगी। आप अगर नए हो गाइस तो लाइक करना वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिलेगी। कल भी अगर आप ढूंढोगे वीडियो को, चैनल को ढूंढोगे तो मिलेगा नहीं, तो सब्सक्राइब कर दोगे ना तो आपके पास सारी नोटिफिकेशन वगैरह ऑलरेडी आ जाएंगे। ओके, अब बात करेंगे गाइस कि मार्केट में अगर मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपन हो गया और फटाक से रिजेक्शन आ गया, देखो हर बार जब भी गैप अप ओपन होता है रिजेक्शन आता है, गैप अप ओपन होता है रिजेक्शन आता है, फिर मार्केट पूरा साइडवेज, पूरा साइडवेज, पूरा साइडवेज। भाई पहले अपने को मार्केट दिखा चुका है, अगर सेम सिनेरियो फॉलो कर लिया मार्केट ने तो हम क्या करेंगे, तो हम वही करेंगे जहां अगर मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपन होता है, गैप फिलिंग की तैयारी करेगा, तो हम पुट साइड में जाएंगे। पुट को हम रखेंगे आईटीएम, बोले तो पच्चीस हज़ार चार सौ के पी को हम आईटीएम रखेंगे और ये ओपन होते हुए नज़र आएगा। मिनिमम यहाँ से सौ पॉइंट अगर गिरा देता हूँ तो ये आपको दिखेगा गाइस एक सौ तीस, एक सौ सत्रह के आसपास ये पुट आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर मार्केट गैप अप होगा तो पुट की प्राइस और कम हो जाएगी। अभी क्लोजिंग है कल की दो सौ अट्ठाईस पे और मार्केट और सौ पॉइंट के आसपास इससे भी कम ओपन हो जाएगा ये। ठीक है गाइस, अगर इंपॉर्टेंट बात यह है कि स्टार्टिंग के पाँच मिनट में आप ट्रेड को पूरा अवॉइड करना, क्योंकि इंडिया विक्स जो है ना गाइस फर्स्ट फाइव मिनट में अप डाउन अप डाउन काफ़ी करता है। तो स्टार्टिंग पाँच मिनट को तो पूरा वेट कर लेना, उसके बाद आप प्लान कीजिएगा, ठीक है ना। अगर गैप फिलिंग करेगा तो हम इसको प्लान करेंगे, क्योंकि आज इसकी एक्सपायरी है तो अपने को आईटीएम चाहिए, ओटीएम नहीं, अपने को आईटीएम चाहिए। और अगर मार्केट मान लो, अगर मान लो कि मार्केट अगर यहाँ से क्या होता है, अगर यहाँ से प्रॉपर एक बुलिश कैंडल रखेगा, बुलिश कैंडल रखेगा और मार्केट ऑल टाइम हाई तोड़ेगा, तो हम क्या प्लान करेंगे? हम प्लान करेंगे अपसाइड के लिए। अगर मार्केट अगर यहाँ से अगर प्लान करेगा गाइस, तो हम यहाँ से अपसाइड प्लान करेंगे आ, कि भाई मार्केट एक रीटेस्ट लेके एक ऑल टाइम हाई तोड़ देता है, तो हम अपसाइड के लिए ऑल टाइम हाई पे तो गाइस डर डर के जाएंगे, ये आपको पता है, डर डर के जाएंगे। रिजेक्शन आएगा तो अपन यहाँ पे आएंगे, ठीक है ना। अगर रिजेक्शन आ गया तो हमारे लिए अच्छी बात ये होगी कि मार्केट यहाँ पे रिजेक्शन आ गया और यहाँ पे अगर सपोर्ट लेगा, पहली बात तो रिजेक्शन लेगा तो अपना टारगेट यहाँ पे रहेगा, फिर वापस रिवर्सल होगा ना तो अपने को मजा आएगा, दोनों तरफ टारगेट मिलेगा। रिजेक्शन आएगा तो, रिजेक्शन नहीं आया यहाँ पे सपोर्ट लेके अगर ऊपर भाग गया मार्केट, तो अपन क्या करेंगे, डर डर के अपसाइड में जाएंगे, डर डर के अपसाइड में जाएंगे स्मॉल क्वांटिटी के साथ। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और इसमें क्या करेंगे, अपसाइड के लिए कौन सा स्ट्राइक अपन ढूंढेंगे, आईटीएम, डीप आईटीएम होना चाहिए गाइस। तो यहाँ पे अपने को दिखाई दे रहा है NIFTY का 25,200 का, और ये अपने को अभी तो चौवन में मिल रहा है, और मार्केट अगर गैप अप होगा तो ये भी अपने को 110 115 के आसपास मिलने की कोशिश करेगा। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है ना गाइस। बात करते हैं BANKNIFTY की। BANKNIFTY में क्या सिनेरियो, एक बार रिलायंस को भी देख लेते हैं कि भाई रिलायंस कर क्या रहा है। Reliance, okay, so guys Reliance एक 200 ईएमए पे पावरफुल सपोर्ट ले रहा है और रिलायंस भी थोड़ा पॉजिटिव यहाँ पे दिखा रहा है, ट्रेंड से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है। अगर ये ट्रेंड से बाहर निकलता है तो ये भी अगर NIFTY के साथ गैप अप ओपन होने की कोशिश कर सकता है। ओके, HDFC bank से पहले अपन बैंक, BANKNIFTY को देखेंगे कि BANKNIFTY एक इंपॉर्टेंट पार्ट है गाइस। BANKNIFTY और NIFTY अपने इंडेक्स का एक पावरफुल पार्ट है। तो आप अगर BANKNIFTY को देखेंगे गाइस तो BANKNIFTY ना चार दिन से पिछले, यहाँ पे बात करता हूँ तीस अगस्त हो गई है, तीस अगस्त से लेके आज होगी भैया पाँच अगस्त, सॉरी पाँच सितंबर। तो पाँच सितंबर के बीच में ये एक फेक ब्रेकआउट मिलता है, जैसे कि वीडियो में परसों बताया था कि भैया ये फेक ब्रेकआउट है, संभल के रहना, किसी को जाना तो हेजिंग में जाना। और अब ये मार्केट एक इस रेंज से बाहर नहीं निकल रहा, मतलब आप माइंड में एक चीज़ फिट कर लो, इक्यावन हज़ार पाँच सौ का लेवल और इक्यावन हज़ार तीन सौ का लेवल जब तक टूटेगा नहीं मार्केट फूटेगा नहीं। इक्यावन पाँच सौ का लेवल रीटेस्ट लेके तोड़ेगा तो गाइस अपन जाएंगे अपसाइड के लिए इक्यावन हज़ार सात सौ तीस के लेवल पे, और उसके बाद यहाँ पे बावन हज़ार के आसपास पहुँचने की तैयारी करेंगे। अगर मार्केट में अगर मार्केट में अपसाइड का मूवमेंट नहीं मिला तो मार्केट गैप अप हो जाएगा और वापस सेम सिनेरियो, वापस अपन 200 ईएमए पे यहाँ पे आ जाएंगे इक्यावन हज़ार तीन सौ पे। अब तो भैया तीन सौ नहीं, अब तो एक पावरफुल सपोर्ट यहाँ पे दिखा रहा है, 200 ईएमए भी आ चुका है सपोर्ट पे। अब 200 ईएमए भी आपके सपोर्ट में आ चुका है, कल यहाँ पे था लेकिन आज अब यहाँ पे आ चुका है। अगर मार्केट फिर से साइडवेज होगा तो 200 ईएमए इक्यावन तीन सौ पे भी आ जाएगा। तो मतलब आप इतना कह सकते हो इक्यावन हज़ार तीन सौ का पावरफुल नहीं, सुपर पावरफुल सपोर्ट है। इक्यावन तीन सौ तोड़ेगा तो अपन श्योरली डाउन जाएंगे, लेकिन जब तक नहीं टूटेगा हम रिवर्सल ट्रेड करेंगे। जैसे कि यहाँ पे मार्केट ओपन हो गया, जैसे अगर मार्केट को गाइस गैप अप होना है तो इक्यावन पाँच सौ का लेवल तोड़ना पड़ेगा, क्योंकि bank NIFTY चल के तो तोड़ नहीं पा रहा है। यहाँ पे तो फुल्ली फायर चाहिए था, ट्रैप था ये और फुल्ली बाइंग थी, तब जाके यहाँ पे मार्केट में आपको देखने को मिल गया। अदरवाइज मार्केट चल के आपका नहीं जा पा रहा है, चल के आपका नहीं जा पा रहा है, चल के आपका नहीं जा पा रहा है। तो मार्केट को आपको इक्यावन पाँच सौ के ऊपर ओपन करवाओ, ऊपर ओपन करवाओ और बुलिश रखो, तब आप अपसाइड जा सकते हो। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। अदरवाइज अपन सेम NIFTY जैसे चलेगा वैसे अपन रिवर्सल ट्रेड करेंगे। एच डी एफ सी और bank Nifty, I C I C bank Nifty को पावरफुल सपोर्ट करता है, एच डी एफ सी एक साइडवेज है एंड आई सी आई सी की बात करता हूँ तो आई सी आई सी भी एक नेगेटिव है, तो एच डी एफ सी और आई सी आई सी दो, दोनों सपोर्ट करेंगे bank NIFTY को, तो bank NIFTY में थोड़ा अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। और फिर NIFTY ने काफ़ी अच्छा अपना वापस गाइस ये भी धीरे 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 अप ही गया है, और लेकिन इतना कह सकते हैं कि ये बहुत साइडवेज था, मतलब पहली पंद्रह मिनट के कैंडल के अंदर ही मार्केट घूमना, मतलब प्रीमियम मीटिंग भी साथ साथ में करना, आपने ये चीज़ देखी होगी। मिड कैप NIFTY एक ऑल टाइम हाई पे है, तो देख लीजिएगा ट्रिपल टॉप पे है मार्केट। अगर यहाँ पर रीटेस्ट लेके भागता है तो अपन अप जाएंगे, रिवर्सल आएगा तो अपन डाउन जाएंगे। टारगेट अपना टू हंड्रेड ई एम ए का देखने को मिल सकता है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा गाइस, ओके।